सबको सलाम करो, बोलो सलाम वालेकुम। अच्छे से hair growth भी। हेलो फ्रेंड्स, अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप लोग? I hope आप सब लोग अच्छे होंगे, खैरियत से होंगे एंड welcome और welcome back to my channel. So आज का वीडियो आप लोगों को थंबनेल और टाइटल देख के चीख चीख के बता रहा है कि मैं किस बारे में आज बात करने वाली हूँ। तो येस गाइस, जैसे कि मैंने बोला था जब मैंने अपना हेयर का जो डाइट प्लान जो हेयर का मैंने अपलोड किया था, तभी मैंने बोला था कि मैं नेक्स्ट वीडियो हेयर के अब एक्सटर्नल हो गया इंटरनल दोनों का ही तो केयर चाहिए ना। तो मैंने इंटरनल के लिए तो मैंने बता दिया था, एक्सटर्नल के लिए आज मैं आ गई हूँ। तो आप आज मैं आ गई हूँ हेयर ऑयल के साथ। तो ये जो हेयर ऑयल है तो बेसिकली इसका जो काम है पहले मैं उसके बारे में बता देती हूँ। जैसे कि हम सबको हम सबको यस हम सबको हेयर फॉल का ही प्रॉब्लम है। हेयर फॉल हो जाता है इतना है, एक होता है हेयर फॉल होता है, एक होता है कि चलो हंड्रेड हो गया ओके फाइन, पर एक जो होता है एक्सेस होता है कि हम लोग फर्श में देख रहे हैं कि हम लोगों का हेयर पड़ा रहता है खाने में, पीलो कवर में, कहीं पे भी देखो। और सबसे बड़ा बात है, जब आप लोगों ने नोटिस किया होगा, जब आप लोग शैम्पू करते हो उस टाइम तो एकदम भर भर के एकदम हाथ में ही आ रहा है, कंघी कर रहे हो तो हाथ में आ रहा है। तो इस तरीके के जब हेयर फॉल जब ज्यादा जब बढ़ जाता है तब वो ठीक नहीं है, क्योंकि
अगेन टॉम बाबू मत करो ऐसा।
ये लड़का ना मुझे कभी भी वीडियो शूट करने नहीं देता सही से। इसको रात में ही मस्ती चढ़ती है और मैं क्या करूं, नाइट में ही मेरा शूट होता है। अभी तीन बज रहा है रात को। अरे बदमाशी कर ले बाबू, मम्मा को छुट्टी छुट्टी करने दो। हम्म हम्म अच्छा ठीक है ठीक है। हम लोगों का जो प्रॉब्लम होता है हेयर फॉल को, तो ये जो ऑयल है इसको आप लोग अगर लगाओगे, आप लोग हफ्ते में दो दिन लगा सकते हैं। जैसे कि हम लोग दो से तीन दिन तो हम लोग शैम्पू करते ही है, तो मैं दो दिन ही शैम्पू करती हूँ, क्योंकि एक से शैम्पू करने से भी हेयर फॉल तो चलो होता तो है, उसके साथ साथ जो हेयर जो ड्राई हो जाता है एकदम कड़क जैसा, क्योंकि हेयर ज़्यादा शैम्पू करते हो तो आपका जो हेयर का जो नेचुरल जो ऑयल है वो ऑयल हेयर से निकल जाता है। तो इसलिए दो दिन ठीक है, कभी कोई कोई तो बोलते हैं एक दिन भी करो तब भी चलेगा। मैं बीच में कर रही थी, पर अभी इतना ज़्यादा गर्मी है तो मैं दो दिन ही करती हूँ। तो आप दो हेयर फॉल मतलब आपका जैसे हेयर फॉल हो रहा है, आपको समझ में आ रहा है कि आपको कितना हो रहा है, तो आपको कुछ नहीं है, आपको जस्ट ये हेयर ये हेयर ऑयल को यूज़ करना है। ये हेयर ऑयल आप देख सकते हो पूरा एकदम ग्रीन है, क्योंकि इसमें जो थ्री जो मैंने जो चीज़ मैजिकल जो चीज़ जो यूज़ किया है इसके वजह से है। और ये हेयर ऑयल बहुत ही इफ़ेक्टिव है। आप जब अप्लाई करोगे तो आपको खुद पता चलेगा, आपका हेयर इतना स्मूथ हो जाएगा। आप पूरा लेंथ पे यूज़ करोगे, आप तो स्कैल्प पे तो यूज़ करोगे पर पूरा लेंथ पे यूज़ करोगे। और इसका हम लोगों के इस साइड से हेयर, जैसे इस साइड में ये दोनों साइड से हेयर निकल जाता है, बीच से हेयर निकल जाता है। और सबसे बड़ा है जो लड़कियों का सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम होता है कि हेयर ये बीच से एकदम थोड़ा सा तो निकलना शुरू होता है, फिर इधर फिर इधर इधर पूरा एकदम निकलना शुरू हो जाता है। तो ये सारे चीज़ से आपको ये हेयर ऑयल बहुत ही आपका वर्क करेगा, because ये hair growth भी करता है और छोटा छोटा बेबी हेयर भी आएगा, वो भी आप नोटिस कर पाओगे। बट रातों रात कुछ नहीं होता है, आपको होममेड चीज़ आपको सुकून के साथ, आपको टाइम के साथ यूज़ करना है। रातों रात हेयर है उग नहीं जाएगा। मैं ये नहीं बोलूँगी कि गाय सेवन डे चैलेंज आप ये करो, ट्वेंटी फोर चैलेंज ये करो, ये ये बोलूँगी तो ये तो पूरा झूठ बोलना होगा, क्योंकि ऐसा नहीं होता है।
अगर हो जाए।
हेयर फॉल जब होता है और hair growth, ये दो चीज़ के लिए हम लोग को वक्त देना होता है, क्योंकि बहुत टाइम क्या होता है कि हम लोगों को खुद पता नहीं होता है कि हेयर फॉल हो क्यों रहा है। बहुत सारा प्रॉब्लम होता है, इंटरनल प्रॉब्लम है, और इंटरनल प्रॉब्लम है बहुत सारा, हार्मोनल भी हो सकता है, किसी किसी का डिलीवरी हुआ है अभी बेबी का, किसी किसी का ऑपरेशन हुआ है, किसी किसी का और भी कोई मसला है, तो सारी चीज़ का किसी किसी का जैसे थायराइड होता है तो वो तो मेरे मम्मी का खुद है, तो उसमें बहुत सारा दिक्कतें होती है। तो पहले आप अपने डॉक्टर के साथ भी कंसल्ट कीजिए कि आपको अगर इंटरनल कोई प्रॉब्लम है तो उसका भी मेडिकेशन अगर अच्छे से होगा, ऊपर से आप अगर है हेयर ऑयल लगाओगे तो इंटरनल एक्सटर्नल दोनों का आपका काम करेगा। और मैंने अब इंटरनल के लिए मैंने डाइट चार्ट बहुत ही अच्छे से मैंने एक डाइट चार्ट बना के अपलोड भी कर दिया है। जो लोग ये चैनल में न्यू है आप लोगों के लिए भी मैं डाइट चार्ट का लिंक यहाँ पे दे रही हूँ आई बटन में, और मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगी। आप लोग जाके पहले उसको चेकआउट कीजिए, आप लोग समझे और उस डाइट प्लान को आप लोग डेली लाइफस्टाइल में, अपना लाइफस्टाइल में आप लोग ऐड करें इंशाअल्लाह। और डाइट प्लान और ये हेयर ऑयल दोनों कमाल और मैजिक करेगा।
यस गाइस, ये करो पर पर सुकून के साथ आराम से आप लोग पहले इसको आप लोग वन मंथ के बाद आप लोग नोटिस करोगे कि आपका जो हेयर फॉल है, जो एक्सेस हेयर फॉल है, वो थोड़ा सा रिड्यूस होने, थोड़ा सा कम हुआ है। एंड उसके बाद थोड़ा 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 बेबी हेयर आना शुरू करेगा, यहाँ से आना शुरू करेगा, यहाँ से, क्योंकि मेरा भी आया है, मैंने अभी हेयर बैंड इतना अच्छे से मैंने लगाया है, इसलिए मैं ओपन नहीं कर रही क्योंकि बहुत ज़्यादा गर्मी है, पंखा वंखा सब कुछ बंद करके मैं शूट कर रही हूँ। तो अभी हेयर एकदम ये, क्योंकि मेरा ना इस सामने का ना फ्रंट का मैंने स्टाइल मारने के लिए थोड़ा सा चॉप कर दिया और मैं इतना ज़्यादा इरिटेट हो रही हूँ वो सारी चीज़ से, तो अभी मैंने अच्छे से उसको टाई किया हुआ है। सो मैं ओपन नहीं कर रही हूँ, पर बहुत सारा हेयर मेरा भी आया है, आप लोगों को भी आएगा, तो आप लोग अच्छे से इस चीज़ को फॉलो करना बस, और कुछ करना नहीं है। इसको हफ्ते में तीन दिन या फिर दो दिन शैम्पू करने से पहले एक घंटा या फिर दो घंटा पहले अप्लाई करना है, अच्छे से है स्कैल्प में अप्लाई करना है, फिर अच्छे से लेके लेंथ तक अच्छे से उसको अप्लाई करना है। और ज़्यादा ना हेयर को ना कभी कभी मैं देखती हूँ ऐसे ऐसे घसता है, घिसना विसना नहीं है, बर्तन नहीं है, ये हमारा हेयर है। हेयर बहुत ही नाजुक होता है, जैसे कि हमारे बेबी बेबी को हम लोग कितना नाजुक से आराम से उसको वॉश भी करवाते हैं, तो कितना अच्छा से टॉवल से उसको आराम आराम से उसको डैब करते हैं। वैसे ही हमारा हेयर है, कोई बर्तन झाड़ू नहीं है कि इसके ऐसे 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 करके लगड़ना नहीं है, आराम से परसुकून से इसको आराम से आप लोग गीला भी बाल रहेगा तो बालों को टॉवल से ऐसे ऐसे आराम आराम से इसको टैप टैप करके ही इसको सोक करना है वाटर को। और आप लोग आराम से बालों के साथ हमेशा थोड़ा सा नरमी के साथ, प्यार के साथ थोड़ा सा हेयर ऑयल को थोड़ा यूज़ करें तो आराम होगा। और मैं बोली ये हेयर ऑयल को आप लोग जब भी यूज़ करोगे, थोड़ा सा कंटेनर में जब भी आप लोग लेंगे हेयर ऑयल को, थोड़ा सा हल्का सा हीट मतलब गर्म पानी में आ, गर्म पानी में हेयर ऑयल को दे के थोड़ा सा हल्का सा जब वार्म हो जाएगा उसके बाद ही आप लोग स्कैल्प में और लेंथ पे लगा लेना, उसके बाद शैम्पू कर लेना, बहुत अच्छा रिजल्ट मिलेगा इंशाल्लाह, कोई मसला नहीं होगा। और मैं एक चीज़ आप लोगों को पहले बता देती हूँ, क्योंकि ये होम रेमेडी है तो थोड़ा सा आप लोगों को पेशेंट रखना पड़ेगा, रातों रात एकदम काम नहीं करेगा, थोड़ा सा पेशेंट रख एक महीने में तो हंड्रेड परसेंट आप लोगों को समझ में आ जाएगा, क्योंकि हेयर फॉल कंट्रोल हो जाता है। और थोड़ा थोड़ा हल्का हल्का सामने से आप लोगों को थोड़ा सा इतू इतू सा आप लोगों को हेयर, बेबी हेयर आपको ग्रो करते हुए दिखेगा। उसके बाद जब थ्री मंथ फोर मंथ जब कंट्रोल मतलब पूरा जब यूज कर लो, जब सेवन मंथ सिक्स मंथ तक आप चले गए और तब तो हो गया बल्ले बल्ले, क्योंकि उसके बाद आपका हेयर का ग्रोथ आप एकदम मेजरमेंट कर पाओगे कि आपका हेयर का ग्रोथ, हेयर फॉल जितना हो गया, हेयर पे जितना डैंड्रफ था, हेयर जितना ड्राई था, डैमेज था, एकदम खड़खड़ा जैसा था, वो सारी चीज़ चला जाएगा। एक महीने में वैसे ही हेयर सॉफ्ट हो जाएगा। तो ये सारी चीज़ आप लोग धीरे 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 नोटिस करिए। तो ये ये चीज़ बनाने में भी बहुत इजी है और इसको इसको बनाने में भी इजी तो है, इसको खर्चा भी नहीं है और ये बहुत ही बजट फ्रेंडली है। तो आप लोग इसको यूज़ करें और इसका जो सारी चीज़ मैंने यूज़ किया है वो सारी चीज़ मैं आप लोगों को आराम से मैं स्टेप बाय स्टेप आप लोगों को समझा दूंगी, तो आप लोग वैसे ही यूज़ करें और आप लोग इसका लुत्फ़ उठाइए। तो चलो चलते हैं अब अपने किचन में।
पहले हम लोग ले लेंगे कड़ी पत्ता। कड़ी पत्ता अगर फ्रेश मिल जाए तो बहुत अच्छी बात है। उसके बाद हम लोग लेंगे कोकोनट ऑयल, उसके बाद मेथी दाना। कोकोनट ऑयल आप लोग जो पैरासूट वाला जो कोकोनट ऑयल आता है वो भी आप आराम से यूज़ कर सकते हैं। मेथी दाना तो घर पे रहता ही है और इजीली मिल भी जाता है। और कड़ी पत्ता कोशिश करें कि फ्रेश ले, ऐसे लीव्स ले, पाउडर या फिर मार्केट में जो मिलता है उसको इग्नोर करें, घर पे मिल जाता है या फिर मार्केट में भी आसानी से इसको मिल जाता है। और कड़ी पत्ता को हम लोग खुद घर पे ला के इसको ग्राइंड करेंगे। आप लोग कोशिश करेंगे मिल जाएगा, क्योंकि कड़ी पत्ता ना मार्केट में तो मिलता ही है और जिसके घर पे है, गार्डन में है, उनके तो क्या कहने, उनके तो बहुत मज़े हैं। तो आप लोग इसको यूज़ करेंगे हम लोग। बट एक चीज़ ध्यान रखना दोस्तों कि इसमें कोई वाटर नहीं डालेगा, कोई भी पानी नहीं डालेंगे। इसको हम लोग ऐसे ही नॉर्मली इसको मिक्सर ग्राइंडर में आप लोग ग्राइंड कर लेंगे, आराम से इसको ग्राइंड भी हो जाएगा, कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। इसको हम लोग बाद में यूज़ करेंगे। उसके बाद मेज़रमेंट कप ले लेंगे, क्योंकि मैं हमेशा diy करती हूँ घर पे, तो मेज़रमेंट कप से ही करती हूँ। तो ये मैं हाफ कप ऑयल ले रही हूँ, ये हाफ कप ऑयल है। तो हाफ कप ऑयल में मैं आप लोगों को मेज़रमेंट करके दिखा रही हूँ, ठीक है। तो ये हाफ कप हाफ कप ऑयल ले लिया है। और ये छोटा जो टीस्पून रहता है, छोटा वाला, छोटा जो टीस्पून रहता है जिसको हाफ टीस्पून बोलते हैं, वो छोटा टीस्पून में मैं दो टीस्पून में मेथी दाना ले रही हूँ। याद रखिएगा, दो टीस्पून मेथी दाना, छोटा वाला जो टीस्पून जो है। तो एक कोकोनट वाटर, कोकोनट ऑयल में फिर मैं दो टीस्पून में मेथी का दाना मैं ऐड कर दूंगी। हाफ कप ऑयल और दो टीस्पून मेथी दाना, याद रखिए मैं बार बार मैं बोल रही हूँ, ठीक है। उसके बाद अब हम लोग जो ये लीव्स जो हम लोगों ने ग्राइंड करके रखा था कड़ी पत्ता, अब इसको भी मेज़रमेंट करके डालेंगे। तो ये बड़ा वाला जो टीस्पून आता है, बड़ा वाला वन टीस्पून जो बड़ा वाला, समझ गए, उसको हम लोग अब इसमें ऐड करेंगे। इसको भी दो टीस्पून हम लोग ले लेंगे, ठीक है, बड़ा वाला में। तो याद रखिएगा हाफ हाफ कप हम लोगों ने ऑयल ले लिया, दो टीस्पून छोटा टीस्पून हम लोगों ने मेथी दाना ले लिया और बड़ा जो कड़ी लीव्स ले ले लिया वो बड़ा टीस्पून में दो टीस्पून ले लिया, याद रहेगा आप लोगों को, ठीक है। तो ये सारे चीज़ अब हम लोग अगला देखते हैं क्या करते हैं, ठीक है। तो ये सारी चीज़ हम लोगों ने रेडी कर लिया है। अब हम लोग अपना गैस को ऑन करते हैं। चलो गैस मैंने ऑन कर लिया है, गैस मैंने ऑन कर लिया है। अब इसको ना थोड़ा सा ना मैंने पहले धीमा करेंगे, उसके बाद थोड़ा सा इसको बढ़ा देंगे, अभी नहीं, पहले हम लोग डाल लेते हैं ऑयल। मैंने डाल लिया है मेथी दाना ऑयल, अभी ना करी लीव्स नहीं डालेंगे। अब इसको ना आँच को ना थोड़ा सा ज़्यादा कर लिया है। अब देखिएगा बबल्स आ रहा है, देख रहे हो आप लोग, ये बबल्स आ रहा है। अब क्या करेंगे, एकदम धीमा कर देंगे, एकदम सिम में कर देंगे आँच को। उसके बाद करी लीव्स डाल लिया, अब सिम में ही रहेगा वो, अब तेज़ में नहीं होगा आँच को। अब धीमी धीमी आँच में इसको पकाना है। यस दोस्तों, इसको पकाना है अच्छे से। और इसका जो सौंधी सौंधी जो खुशबू आएगा ना, जैसे कड़ी पत्ता का हो गया है, आपका मेथी का, कोकोनट, कोकोनट ऑयल का, तो ये सारी चीज़ का ना बहुत अच्छा खुशबू आता है। आप लोग देख सकते हो ये धीरे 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 पक रहा है, इसका जो सारे जो चीज़ है ये मिक्स हो जाएगा। अब ये जो ब्राउन जब हो जाएगा, अब क्या करना है, ये पूरा रेडी हो गया है। अब पूरा गैस को ऑफ़ कर देना है। गैस को ऑफ़ करने के बाद थोड़ा सा हल्का ठंडा करोगे, उसके बाद इसको अच्छे से छान लेना है, पर थोड़ा सा हल्का ठंडा करना है, अरे आराम से सुकून से, ताकि हाथ में ना लगे, ठीक है। उसके बाद ये सारे चीज़ हो गया है। आप देखिए इसका कलर देखिए कितना अच्छा कलर है, एकदम ग्रीन पूरा, एकदम कड़ी पत्ता का जितना बेनिफिट है ना, और मेथी का और कोकोनट ऑयल का सब आ गया है। और इसको ना मैं फेंकती नहीं हूँ, मैं तड़के भी यूज़ कर लेती हूँ दाल के साथ। <laughs> तो अब मैं इसको कंटेनर में मैंने डाल दिया है, आप लोग भी कंटेनर यूज़ कीजिएगा कांच का, ठीक है। अब हम लोग इसको लगाएंगे अपने सर पे। तो ये ऑयल सच में मैजिकल ऑयल है, इसका आपका हेयर फॉल भी कम होगा, आपका जो हेयर में जो एक होता नहीं एकदम एकदम पूरा एकदम खाली हो जाता है, जो साइड में जो खाली हो जाता है उसमें भी आपको hair growth देखा, आपका हेयर में जो फ्रीजीनेस है एकदम ड्राई है, या फिर आपका हेयर में जो कलर किया हुआ हो, स्ट्रेटिंग किया हुआ है, अब कुछ भी अपने हेयर में ऐसा कुछ केमिकल्स आपने अप्लाई किया हो, उसके बाद आपके हेयर का बैंड बज चुका है, आप ये हेयर ऑयल अगर यूज़ करोगे तो आपका हेयर बहुत सॉफ्ट रहेगा, मैनेजेबल रहेगा और बहुत अच्छा रहेगा। और इसको ना धीरे धीरे से अच्छे से स्कैल्प में इसको मसाज करना है और आप एकदम हेयर से हेयर के ऊपर से लेके नीचे तक लेंथ तक आराम से लगाओगे ताकि झाड़ू जैसा बाल ना दिखे, हमेशा मैनेजेबल और अच्छा रहे। और ये हेयर ऑयल को आप लोग हफ्ते में दो दिन यूज़ करो। और ये हेयर ऑयल में जैसे डैंड्रफ हो गया, स्प्लिटिंग हो गया, जो हम लोगों का हेयर में जो प्रॉब्लम होता है कि हेयर हम लोगों को टूट जाता है, अभी के जैसे मैं हेयर ऑयल लगा रही हूँ, अभी मेरा इतना सा ही हेयर आया है। मेरा कुछ दिन पहले ऐसा था कि जब भी मैं हेयर ऑयल लगाती थी मेरा ना गुच्छा गुच्छा हेयर आता था अपने हाथ पे, बहुत हेयर फॉल होता था। अभी तो मेरा बहुत ज़्यादा कम हो गया है एंड मेरा अभी हेयर का कंडीशन भी बहुत ज़्यादा अच्छा है। तो इसको हम लोग लगा के अब चोटी मैं थोड़ा सा ऊपर में बंद कर ले रही हूँ, फिर वन आवर बाद मैं शैम्पू कर लूँगी।
तो मेरे सखियों, आई होप आप लोगों को समझ में आ गया है कि हेयर ऑयल को कैसे प्रिपेयर करना है। एंड फिर भी आप लोगों को अगर कुछ डाउट है, कुछ समझ में नहीं आया होगा, कोई मसला नहीं है, आप लोग कमेंट बॉक्स में मुझे पूछ सकते हैं, मैं रिप्लाई कर दूंगी। और हेयर ऑयल को ऐसे ही कांच के कंटेनर में आप लोग स्टोर करना। और आप लोगों के घर पे अगर जैसे टेरेस हो गया या फिर बालकनी हो गया, धूप आता है तो धूप के, धूप में भी रख सकते हैं, अच्छा होगा। हेयर ऑयल को तीन दिन यूज़ कीजिए या फिर दो दिन यूज़ कीजिए। नहाने से दो घंटा एक घंटा पहले यूज़ करना है। अच्छे शैम्पू से इसको वॉश करना है। शैम्पू में paraben free, sulphate free shampoo आप लोग यूज़ करें अपने हेयर के अकॉर्डिंग, जैसा आपको हेयर का टेक्सचर है, अच्छा ब्रांड का। और आप लोग हेल्दी खाइए, अच्छे से रहिए और ये ऑयल का यूज़ कीजिए। उसके बाद वन मंथ के बाद हेयर स्टॉप फॉल जो हो रहा है, एक्सेस जो हेयर फॉल हो रहा है वो भी स्टॉप होगा। और जिन लोगों का नॉर्मल हो रहा है उन लोगों को तो वन मंथ में तो एकदम कम्प्लीटली बंद हो जाएगा हेयर फॉल होना, और थोड़ा थोड़ा हेयर ग्रो भी होगा, ड्राइनेस भी चला जाएगा। और हेल्दी हेयर के साथ आप लोग मज़े कीजिए, खुशी रहिए। तो आप लोगों के साथ मैं फिर नेक्स्ट ब्लॉग में मिलूंगी, नेक्स्ट वीडियो में धमाकेदार से एक वीडियो लेके मैं आऊंगी। तब तक के लिए आप लोग अच्छे से रहिए। और ये वीडियो अगर अच्छा लगा होगा, क्या करना है, वीडियो को लाइक करना है, शेयर करना है, सब्सक्राइब करना है। अपने बहन को भी थोड़ा प्यार दे दो और ढेर सारा आप लोग भी खुश रहिए। मेरे तरफ से आप लोगों को भी बहुत ढेर सारा प्यार है। तो आज का वीडियो मैं यहीं पे ख़त्म करती हूँ, फिर नेक्स्ट ब्लॉग में फिर मिलेंगे। टाटा बाय, अल्लाह हाफिज़।